नमस्ते दोस्तों, आज सुनिए वरिष्ठ कथाकार दीपक शर्मा की लिखी हुई कहानी आँख मिचौनी। मेरी जुबानी, मैं हूँ सीमा सिंह। पांच मंजिली उस इमारत की तीसरी मंजिल पर स्थित पुस्तकालय की ओर से कपड़े की एक बड़ी ध्वजा उसी दिन सत्रह मार्च को आयोजित एक गोष्ठी की सूचना वहीं प्रांगण के प्रवेश द्वार पर दे रही थी। सूचना के अंतर्गत बड़े अक्षरों में घोषणा थी, पुस्तकों की मांग, हमें हरी जिल्द दो, तथा उस घोषणा के नीचे छोटे अक्षरों में उस मांग का तत्व कारण दिया था। पेड़ ही हमारे पुस्तक उद्योग के कागज़ तथा मुद्रण के साधन हैं तथा उनके योगदान की प्रशस्ति स्वरूप हमें अपनी पुस्तकों को हरी जिल्द देनी चाहिए। विषय मुझे मनोरंजक लगा था तथा मैंने दूसरी मंजिल पर बने बिजली के दफ्तर जाना टाल दिया। सोचा पहले पुस्तकालय ही जाऊंगी, उसकी सदस्या तो मैं थी ही। अभी मैं अपना मन बना ही रही थी कि वहीं प्रांगण में एक तिपहिया आन रुकी। भाड़ा कितना हुआ? उतरने वाली कुंती थी, तीन वर्ष पूर्व के मेरे पुराने पुरुष मित्र सुरेश की नई सहेली, जिसे सुरेश ने अभी पिछले माह ही मुझे इसी पुस्तकालय में मिलवाया था। इसी चार मार्च को हम कोर्ट मैरिज कर रहे हैं। एक सौ बीस बिटिया, तिपहिया चालक वृद्ध था। तुम बाकी चेंज रख लो। सौ सौ के दो नोट कुंती ने उस चालक की ओर बढ़ा दिए थे। मगर बिटिया तुम रखो, और कुंती ने अपना हाथ खाली कर दिया था। तभी मैंने उसकी मांग और कलाइयों पर ध्यान दिया तो उन्हें भी खाली ही पाया। पहनावा भी उसका एकदम फीका था। धूसर हो चुकी जीन्स के ऊपर उसने जो टी शर्ट पहन रखी थी, जो कभी नीली और गुलाबी रही होगी, उसकी धारियों के रंग मंद पड़ चुके थे। उसके पैरों की चप्पल भी किसी कूड़े के ढेर में फेंकी जाने वाली थी। सुरेश कहाँ है? मेरी जिज्ञासा ने मुझे उसके कदम के साथ कदम उठाने पर बाध्य कर दिया। तीन मार्च की सुबह वो वॉशिंगटन के लिए निकल गया है। उसकी आंखों में आंसू छलक आए। मैं जानती थी सुरेश के पिता उन दिनों तीन वर्ष के लिए विश्व बैंक में हुई अपनी तैनाती के अंतर्गत वॉशिंगटन में रह रहे थे। शादी के बगैर? मैं मन ही मन मुस्कुराई। उससे पहले भी मैं सुरेश को तीन लड़कियों को अपने मन में बिठालने के बाद उन्हें मन से उतारते हुए देख चुकी थी। हाँ, और कुंती अपने आंसुओं को संभालती हुई इमारत के सुरक्षा जांच वाले बूथ की ओर चल दी। मैं भी उसके पीछे पीछे वहीं चली आई। आप अपने साथ कुछ नहीं लाई? जांच के बाद लाउंज में पहुंचते ही मेरी जिज्ञासा खुलकर प्रकट हो ली। नहीं, उसकी आंखें अब अपने आंसू संभाल नहीं पाईं। लाउंज में लिफ्ट के पास खड़े लोग हमारी ओर देखने लगे। आज पुस्तकालय नहीं जा रही? मुझे उसकी चिंता हो आई। नहीं, उसने नीचे आ चुकी लिफ्ट की ओर मुड़ना चाहा।
लिफ्ट में अभी इन सबको जा लेने दीजिए। मैंने उसका हाथ पकड़कर उसे उसमें जाने से रोक दिया। मुझे आपसे एक ज़रूरी बात करनी है सुरेश ही के बारे में। क्या? वो चौंक गई। चलिए इस दूसरी लिफ्ट में चलते हैं, अकेली हम दोनों। जब तक नीचे आ चुकी दूसरी लिफ्ट मुझे नज़र आ गई थी। आपकी मंजिल? लिफ्ट का दरवाज़ा बंद होते ही मैंने अपना द्व्यर्थक प्रश्न उसकी ओर निर्दिष्ट किया। आखिरी। इस इमारत की आखिरी मंजिल में एक रेस्तरां था, आधा छतदार एवं आधा खुला, किंतु उसके खुले भाग के एक कोने में अशुभ वो बालकनी भी थी जहाँ से नीचे कूदकर अभागे कई युवक युवतियाँ स्वेच्छा से मृत्यु प्राप्त कर चुके थे। मैं भी उसी आखिर मंजिल पर ही जा रही हूँ। उसे अपने पक्ष में लाने के लिए मैंने गप उड़ा दी, लेकिन उसके रेस्टोरेंट में नहीं, उसकी बालकनी पर। सच? भौचक होकर वो मेरा चेहरा ताकने लगी। वहाँ जाने से पहले बेशक सुरेश के बारे में तो मुझे आपसे बात करनी ही है। हाँ हाँ, सुरेश ने क्या किया? वो उत्सुक हो आई। उसने मुझे धोखा दिया। आपसे मुझे मिलाते समय बोला था वो आपसे शादी कर रहा है, जबकि उसने ना तो शादी ही की और ना ही अपनी दोस्ती ही निभाई। मैंने दूसरी गप फांकी। दोस्ती? कैसी दोस्ती? वो लगभग बौखला गई। संयोगवश ऊपर जाते समय लिफ्ट के रास्ते में पड़ रही अन्य मंजिलों से भी हमारे साथ कोई शामिल नहीं हुआ और पांचवी उस मंजिल पर हम दोनों अकेली ही उतरी। सोचती हूँ आपके साथ थोड़ी देर के लिए इस रेस्टोरेंट ही में बैठ लूँ, अपना दुख बांट कर ही उधर बालकनी में जाऊँ। मगर पहले बताइए, इधर इस रेस्टोरेंट में आप किसी से मिलने आई हैं क्या? लिफ्ट से उतरते ही मैं रेस्टोरेंट की ओर बढ़ ली। अब मुझे किसी से भी मिलना मिलाना नहीं है, बस सुरेश के बारे में आपकी बात सुननी बाकी है और फिर फिर क्या? उसे निरस्त्र करने के लिए मैंने अपने शस्त्र उठा लिए। मैं मनोविज्ञान की लेक्चरर थी और जानती थी उसकी इष्ट धारा से उसे अपने मार्ग पर लाने के लिए मेरा उस पर सीधा प्रहार करना सर्वथा ठीक था। फिर फिर वो घबरा गई। चलिए अभी रेस्टोरेंट में बैठते हैं, फिर की फिर देखी जाएगी। अभी कॉफ़ी पीते हैं, सैंडविच लेते हैं। अच्छा हुआ जो अपना बटुआ मैं लेती आई, आपकी तरह खाली हाथ नहीं आई। मैंने मेज़ कुर्सियों पर अपनी नज़र दौड़ाई और बीच वाली एक मेज़ की ओर बढ़ चली। हाथ खाली करते समय आपने अपने कंधे नहीं खाली किए? उसके आसन ग्रहण करते ही मैं शुरू हो ली। कंधे? मैं समझी नहीं। अपने कंधों पर आप अभी भी सुरेश को लादे हुए हैं? अपने कंधे मुक्त करिए, अपनी ज़िंदगी में नया अपना खाका उतारिए, अपने लिए नई लकीर खींचिए। सुरेश को एक दुस्वप्न समझिए, मानो वो आपकी बाजू से होकर निकल गया। अपना भविष्य उसके साथ जोड़ने के बजाय अपने लक्ष्य, अपने सपने के साथ जोड़िए। तभी वेटर हमारी मेज़ पर पानी के दो ग्लास ट्रे में रखे हमारा ऑर्डर लेने आ पहुंचा।
यहाँ की टिकिया और पानी के बताशे। फिर आप दो कॉफ़ी लाइए और दो दो प्लेट यहीं दोनों। मैं कुछ नहीं लूँगी, प्लीज़। वो लगभग उठने उठने को हुई। तुम ये लाओ, हम दोनों खाएंगी। मैंने अपना हाथ कुंती के हाथ पर जा टिकाया। क्या सुरेश के बारे में आप कुछ जानना नहीं चाहती थी? हाँ हाँ। तो फिर बैठिए अभी, आपको जल्दी किस बात की है? असल में मैं ये सोचकर आई थी कि अब मुझे इस संसार से कुछ लेना देना नहीं, सिवा सुरेश के। मैंने व्यंग छोड़ा। उसे मैं उस दोहरी गांठ से दूर करना चाहती थी। आप बहुत गलत रास्ते पर जा रही हैं। सुरेश से मिलने से पहले भी तो आप कुछ थीं, कुछ कर रही थीं। हाँ, मैं JRF junior research fellowship पा रही थी, अब भी पा रही हूँ, बल्कि आज ही उसका नया चेक कैश करवा कर लाई हूँ। जेआरएफ तो केवल नेट परीक्षा में मेरिट लिस्ट पाने वालों को ही मिलता है। मतलब आप पढ़ाई में बहुत तेज हैं? थी, कहिए। थी। सुरेश की बेफिक्री और अमीरी की चकाचौंध ने मेरी आंखें मगर धुंधली कर दी, मेरी समझ भटका दी और अपना शोध, अपना अध्ययन, अपना परिवार भूलकर मैं उसके साथ आँख मिचौनी खेलने लगी। आपके परिवार में कौन कौन है? मेरे पिता हैं तथा दो छोटे भाई। पिता एक सरकारी दफ्तर में क्लर्क हैं और भाई दोनों पढ़ रहे हैं। इसीलिए आज फेलोशिप पाते ही मैंने अपने सभी बिल चुका दिए, धोबी के, अखबार वाले के, खाने के, हॉस्टल के, ताकि मेरे पीछे उन पर कोई अतिरिक्त बोझ न पड़े। अपना सारा सामान बांध समेट कर अपनी हॉस्टल वार्डन के सुपुर्द कर आई हूँ, एक लिफाफे के साथ। लिफाफे में क्या है? मेरी चेकबुक, मेरी पासबुक, मेरे सभी पहचान पत्र और मेरी आत्महत्या का नोट। आत्महत्या? मैंने हैरान होने का स्वांग भरा। हालांकि कुंती को देखते ही वो मेरे संदेह के घेरे में आ चुकी थी। आखिर मनोविज्ञान पढ़ी हूँ, पढ़ा रही हूँ। हाँ, अब मैं जीना नहीं चाहती, अपने को मृत्यु दंड देना चाहती हूँ, अपने पिता तथा भाइयों को धोखा देने के लिए, खुद को धोखा खाने के लिए। और जिसने सबको धोखा दिया है, आपको, आप जैसी कितनी ही लड़कियों को, और अपने उस दोस्त को जिससे उसने अपनी शादी के नाम पर एक लाख रुपया ऐंठा और वाशिंगटन का टिकट कटा लिया। किस दोस्त से? मुझसे। मैंने दूसरी गप हाँकी। आप उसकी दोस्त हैं? थी, मगर अब नहीं, और सोचती हूँ हमें अपना अपना भविष्य बिगाड़ना नहीं चाहिए और अपने आप को महत्व देना चाहिए, उसे नहीं। शायद आप ठीक कह रही हैं। कुंती ने मेरे रुमाल से अपना चेहरा पोंछा और मेरा हाथ पकड़कर बोली, अगली बार मेरे बटुए से बिल चुकाया जाएगा। तभी वेटर हमारा सामान लेकर हमारे पास आ पहुंचा और हम सुरेश को भूलकर उस पर टूट पड़ी। अभी आप सुन रहे थे दीपक शर्मा जी की लिखी हुई एक सकारात्मक कहानी आँख मिचौनी। उम्मीद है कहानी आपको पसंद आई होगी। हिंदी की श्रेष्ठ कहानियाँ सुनते रहने के लिए मेरे चैनल्स को सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक करें और शेयर भी करें। धन्यवाद।